हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है INDIA EDUCATION HUB पर। मेरा नाम है दीपशिखा और हम आपको लगातार देते हैं अपडेट यूनिवर्सिटी से रिलेटेड। हमारा चैनल आपको सभी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अपडेट देता है। इस तरह के अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, क्योंकि बाकी अन्य चैनल किसी एक विशेष यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अपडेट देते हैं, बट हमारा चैनल INDIA EDUCATION HUB, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, लखनऊ यूनिवर्सिटी हो, इलाहाबाद, बी एच यू, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, उससे रिलेटेड अपडेट आपको हमेशा देता है और टाइम से देता है। इसके अलावा अगर हम बात करें एंट्रेंस एग्ज़ाम की, तो अगर आप एंट्रेंस एग्ज़ाम चाहते हैं क्रैक करना या तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। INDIA EDUCATION HUB इस बार एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कराने जा रहा है। इसकी सूचना अगर आपको अधिक प्राप्त करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर प्राप्त कर सकते हैं, जहां पर नंबर दिया हुआ है उस पर आप कॉल लगाकर पूछ भी सकते हैं। चाहे आप यूजी एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हो या फिर पीजी एंट्रेंस की, अगर आप इच्छुक हैं या आपके भाई बहन तैयारी करना चाहते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम की, तो आप उनसे ये बात ज़रूर कहें। चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ALLAHABAD UNIVERSITY के बारे में। उसका अफिलिएट कॉलेज में कट ऑफ जारी कर दिया गया है। ALLAHABAD UNIVERSITY में जैसा कि अभी काउंसलिंग चल रही थी, B A, B S C, B S C math, bio, जितने भी अभी तक कट ऑफ आई थी वो मैंने आपको बताया था। इसके पहले की वीडियो कई बनाई गई है कट ऑफ के ऊपर, जितना भी कट ऑफ का नोटिस आया था उस पर वीडियो मैंने खुद बनाई थी। अगर आपको किसी भी वीडियो देखनी है, कट ऑफ देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए इसमें हम बात करने वाले हैं जो इसका अफिलिएटेड कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का। इसके अफिलिएटेड कॉलेज ने एमए के लिए जो है कट ऑफ जारी कर दी है। यहाँ पर क्या आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, कितना कट ऑफ गया है, किस दिन है, ये सभी की जानकारी इस नोटिस में दी गई है। सबसे पहले यहाँ पर हम जान लेते हैं कि आपका जो काउंसलिंग है वो कब है, चौदह को है, ठीक है, चौदह से प्रारंभ हो रहा है इस दिन। और आपकी OFFLINE COUNSELLING है, जैसे कि यूजी के जितने भी कोर्स थे उनकी काउंसलिंग ऑनलाइन थी, पर यहाँ पर देखा जा रहा है दोस्तों कि जो एमए की काउंसलिंग है वो ऑफलाइन आयोजित की जा रही है। यहाँ पर दिया हुआ है कि व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर ग्यारह बजे से दो बजे के बीच संपर्क करें, तो आप इस इतने टाइम के बीच पहुँच जाइएगा और अपनी काउंसलिंग करवा लीजिए। चलिए अब हम कट ऑफ देखते हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक्स की, अर्थशास्त्र की। यहाँ पे जितने भी कट ऑफ है दोस्तों, इसमें एक चीज़ सेम है, वो है एसटी। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं, आपने कोई सा भी इनमें से जो भी एंट्रेंस दिया है, आपका यहाँ पर मार्क्स नहीं दिया गया है। जितने भी एसटी विद्यार्थी हैं उनको जाना है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले हम बात कर ले अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स की, तो सौ से एवं अधिक सभी वर्ग के, तो आप किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे आप ओबीसी, जनरल, एससी कोई से भी हो, अगर आपने हंड्रेड से अधिक मार्क प्राप्त किए हैं तो आपकी काउंसलिंग है, आप वहाँ पर ग्यारह बजे से दो बजे के बीच जाके संपर्क कर लें, ठीक है। यहाँ पर फिर लिखा हुआ है एसटी के सभी अभ्यर्थियों को जाना है। आगे बात करें शिक्षा शास्त्र की, इसमें भी सौ कट ऑफ गया है इस बार, और इससे अधिक सभी वर्ग, सभी वर्ग को बुलाया गया है, ठीक है। तो जितना भी हम देखेंगे आगे सभी वर्गों को बुलाया गया है, यहाँ पर कोई एक विशेष जो है कैटेगरी वाइज नहीं दिया गया है। एक सौ बीस व इससे अधिक प्राप्त सभी वर्ग तथा प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित सभी एसटी, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान दीजिएगा, सभी में ये कॉमन है कि एसटी के जितने भी कैंडिडेट्स हैं आपको जाना है। उसके बाद कट ऑफ जो दिया गया है, तो आपका अगर इतना मार्क्स है, चाहे आप कोई से भी कैंडिडेट हो, ओबीसी या फिर जनरल, आपको जाना है। प्राचीन इतिहास का कट ऑफ एक बार 120 गया है। वाणिज्य की बात करें तो 155, रक्षा एवं शास्त्रीय अध्ययन 130 और राजनीतिक विज्ञान का 170, संस्कृति का 110, मनोविज्ञान 150, मॉडर्न इतिहास का 145, दर्शन शास्त्र का 100 और लास्ट में समाजशास्त्र 100। तो यहाँ पर पूरा कट ऑफ लिस्ट आपने देख लिया। अगर आपने इतने मार्क्स प्राप्त किए तो आप काउंसलिंग के लिए जा सकते हैं। काउंसलिंग के दौरान आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, यहाँ पर हम एक बार आपको बता देते हैं। तो लिखा हुआ है सबसे पहले P G A T S C R T का प्रवेश पत्र और score card, high school intermediate एवं स्नातक परीक्षाओं के अंक पत्र, प्रमाण पत्रों की मूल्य एवं प्रमाणित फोटो प्रतिलिपि। ठीक है, आपको जो है ओरिजिनल भी ले जाना और उसको फोटोकॉपी भी ले जाना, कम से कम आप दो या तीन फोटोकॉपी लेकर जाइएगा। ठीक है, टीसी भी लेकर जाना है और जहाँ से भी आपने जो है स्कूली शिक्षा प्राप्त की है, ठीक है, लास्ट में यहाँ पर दिया हुआ है कि मूल चरित्र प्रमाण पत्र, कैरेक्टर सर्टिफिकेट वहाँ का चाहिए। इसके अलावा प्रवेश के जो प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड है वो भी आपको लेकर जाना है और दो रंगीन फ़ोटो अपना फ़ोटो लेकर जाना है। एक फॉर्म भी भरना है, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रवेश के समय एक परिचय पत्र भरना होगा जिसमें स्टैम्प साइज़ की अभ्यर्थी की फ़ोटो चाहिए होगी। एस टी एस सी जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, जाति प्रमाण पत्र चाहिए जो कि छः माह से पुराना नहीं होना चाहिए। इस चीज़ का आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा कि वो पुराना ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जिन्होंने भी बीच में अपनी पढ़ाई छोड़ दी है या गैप ईयर है तो उनके लिए जो है शपथ पत्र प्रस्तुत करें ताकि उन्हें किसी भी परिस्थिति में किसी किसी भी परिस्थिति में ऐसा उन्हें करना होगा। ठीक है, आगे बात कर लें। प्रवेश के समय इस बात का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा कि अभ्यर्थियों ने स्नातक अथवा उसने समक्ष परीक्षा उत्तीर्ण कर ली है, मतलब आपका ग्रेजुएशन जो है उसका भी आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। अभ्यर्थियों का प्रवेश उन्हीं विषयों के लिए विचारणीय होगा जिस प्रवेश के लिए उन्होंने परीक्षा दी है। तो जाहिर सी बात है आपने जिसका एंट्रेंस दिया होगा आप उसी में ही आपको प्रवेश दिया जाएगा, ना कि दूसरे किसी सब्जेक्ट में दिया जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है दोस्तों। अगर आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, आपके भाई बहन तैयारी करना चाहते हैं, तो आप हमारे सुपर हंड्रेड बैच से जुड़ सकते हैं। अभी फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है हमारे इस बैच पे, तो जल्दी से जुड़िए। क्लासेस आपकी लगातार अभी आ रही हैं, डेमो वीडियो भी आप देख सकते हैं और कुछ ही दिनों में आपके लगातार क्लासेस स्टार्ट भी हो जाएंगे। तो इसीलिए जल्दी से जल्दी जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए। नमस्कार।